इस वीडियो में आज हम सीखेंगे कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में हम Macros कैसे इनेबल कर सकते हैं। तो Macros को पहले हमें समझना पड़ेगा। मैक्रो हमारे पास कुछ ऑटोमेट फ्रिक्वेंटली यूज टास्क होते हैं जो क्या करते हैं कि हमने वो टास्क जिनको रिपीट करना होता है, बार-बार करना होता है, उसके लिए हम एक मैक्रो क्रिएट करते हैं और रन कर देते हैं, जिससे वो ऑटोमेटिकली उन टास्क को करना शुरू कर देता है। तो हमें बार-बार मेहनत नहीं करनी पड़ती। तो मैक्रो क्या चीज़ है? अब macro is a series of commands and instructions. हमारे पास कुछ कमांड्स इंस्ट्रक्शंस की एक सीरीज है जिसको एक ग्रुप कर दिया जाता है एक सिंगल कमांड के तौर पे to accomplish a task automatically, ताकि कोई भी एक टास्क खुद ब खुद वर्ड परफॉर्म करे। आपने सिंपल एक सिंगल कमांड देनी है और वो सीरीज ऑफ कमांड्स इंस्ट्रक्शंस खुद ब खुद रन होना शुरू हो जाएंगी। तो इससे होगा कि आपका टास्क जो है करने में आपका टाइम काफ़ी बच जाएगा, क्योंकि बहुत सारे स्टेप्स सिर्फ एक मैक्रो खुद से कर रहा होगा। तो Macros को रन करने के लिए आप क्या कर सकते हैं कि उसका एक शॉर्ट बटन बना सकते हैं क्विक एक्सेस टूल बार में, और कुछ कॉम्बिनेशन ऑफ कीज आप सेट कर सकते हैं कि ये की प्रेस करने से मैक्रो ऑन हो जाएगा। तो ये अब हमने इसका एक इंट्रोडक्शन पढ़ लिया है। अब हम क्या करते हैं कि प्रैक्टिकल एग्जाम्पल देखते हैं। Let suppose ये मेरे पास कुछ नंबर्स हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9, और इनकी फॉर्मेटिंग मैंने कुछ इस तरह से करनी है कि मैंने आ, 1 के साथ ऐसे एक ब्रैकेट ऐड करनी है, उसके साथ फिर एक ब्रैकेट, और फिर यहाँ पे मैंने एक डैश लगाना है, और यही चीज़ मैंने तमाम नंबर्स के साथ करनी है। तो अगर मैं एक एक नंबर के साथ ये तमाम स्टेप्स करूँगा तो मेरा काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो इस चीज़ को करने के लिए हम क्या करते हैं कि एक मैक्रो बना लेते हैं। उसका तरीका ये होगा कि आपने व्यू के ऊपर क्लिक करना है, मैक्रो पे जाना है, रिकॉर्ड मैक्रो के ऊपर क्लिक करना है। रिकॉर्ड मैक्रो पे क्लिक करने के बाद आपने क्या करना है कि यहाँ पे आप उसका नाम रख सकते हैं, आप कोई भी नाम रख सकते हैं ताकि आपको याद रहे कि ये मैक्रो मैंने इस मकसद के लिए इस्तेमाल किया था। तो let suppose इसका नाम मैं यहाँ पे रख लेता हूँ नंबर फॉर्मेटिंग, कि इससे मैं अपने नंबर्स की फॉर्मेटिंग सेट करता हूँ। उसके बाद आपने क्या करना है कि इसके लिए आप कोई बटन सेट कर सकते हैं, और आ, अब ये देखिए नंबर फॉर्मेटिंग के लिए जो मैंने मैक्रो बनाया है वो यहाँ पे मौजूद है। इसको मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ और इसके लिए मॉडिफाई पे क्लिक करके आप कोई एक आ, यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। Let suppose कि यहाँ पे मैं कर लेता हूँ ये। उसके बाद आप ओके के ऊपर क्लिक करते हैं तो वो आपके लिए एक शॉर्टकट बटन बन चुका है। और फिर मैं इसके बाद यहाँ पे ओके के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो अब ये मेरा मैक्रो स्टार्ट हो चुका है। अब जो भी मैं कीज़ प्रेस करूँगा वो रिकॉर्ड होती जाएंगी। जैसे यहाँ पे मैं एक ब्रैकेट ऐड करता हूँ, उसके साथ यहाँ पे एक ब्रैकेट, और फिर यहाँ पे मैंने एक डैश ऐड कर दी। अब ये मेरा मैक्रो के तमाम स्टेप्स, ये इंस्ट्रक्शंस रिकॉर्ड हो रही हैं। मैक्रो पे जाके मैं स्टॉप रिकॉर्डिंग के ऊपर क्लिक करूंगा तो मेरा मैक्रो एक क्रिएट हो चुका है जो इन नंबर ऑफ स्टेप्स को फॉलो करता है। अब और इसका एक शॉर्टकट बटन मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। उसके लिए मैं यहाँ पे आता हूँ नंबर, अब अगर इस मैक्रो को मैंने एक्टिव करना है तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो देखें ऑटोमेटिकली यहाँ पे वो तमाम स्टेप्स यहाँ पे खुद ब खुद जनरेट हो गए। इस तरह नंबर थ्री जो है यहाँ पे मैंने मैक्रो एक्टिवेट किया तो वो तमाम स्टेप्स को इसने रिकॉर्ड कर लिया था और मेरे बटन प्रेस करने पे वो तमाम स्टेप्स खुद ब खुद ऑटोमेटिकली रिपीट होते हैं। तो तमाम बटन्स के साथ मैंने फॉर्मेटिंग सेट कर ली। तो मैंने इसका एक मैक्रो बनाया हुआ है, जब भी मैंने नंबर्स की फॉर्मेटिंग करनी होती है इस तरतीब के साथ तो वो मैं इस तरह से कर लेता हूँ। तो ये तो ये एक मिसाल थी कि क्विक एक्सेस टूल बार में जाके आप एक बटन कैसे सेट कर सकते हैं। अब हम क्या करते हैं, एक और मिसाल लेते हैं कि लेट सपोज इसको मैं सेव कर लेता हूँ, और बल्कि इसको हम फिलहाल सेव नहीं करते। और हमारे पास ये कुछ तीन डॉक्यूमेंट्स हैं, डॉक्यूमेंट वन, डॉक्यूमेंट टू और डॉक्यूमेंट थ्री। अब ऐसा है कि मैंने इन तीनों डॉक्यूमेंट्स की फॉर्मेटिंग करनी है और फॉर्मेटिंग करके मैंने उनको आगे भेजना है। अब तीनों डॉक्यूमेंट्स में मैंने कॉमन फॉर्मेटिंग करनी है, तो मुझे पहले डॉक्यूमेंट वन को ओपन करता हूँ, यहाँ की कुछ फॉर्मेटिंग मैं सेट करता हूँ और उस फॉर्मेटिंग का एक मैं मैक्रो बना लूँगा, और जब भी मैंने दूसरे किसी डॉक्यूमेंट में वही फॉर्मेटिंग अप्लाई करनी होगी तो मैं उसका मैक्रो रन करूँगा तो वो उस डॉक्यूमेंट में अप्लाई हो जाएगा। ऐसे लेट सपोज कि यहाँ पे मैं एक स्टार्ट में एक पिक्चर ऐड करना चाहता हूँ और इसके अलावा मैं यहाँ पे कुछ और कलर्स वगैरह चेंज करना चाहता हूँ, तो उसके लिए मैं यहाँ पे, आ, मैक्रो बना सकता हूँ। तो उसके लिए आपने क्या करना है कि यहाँ पे आपने व्यू पे जाना है, मैक्रोस पे जाना है और रिकॉर्ड मैक्रो के ऊपर क्लिक करना है, और यहाँ पे मैं इसका नाम रख लेता हूँ डॉक्यूमेंट फॉर्मेटिंग। और इसके लिए हम एक श-, कीबोर्ड की शॉर्टकट की जो है वो सेलेक्ट कर लेते हैं। Let suppose control shift and G. जब भी आप control shift and G press करेंगे तो ये वाला जो मैक्रो है ये ऑन हो जाएगा और ये काम करना शुरू कर देगा। उसके लिए आप यहाँ पे आपने असाइन के ऊपर क्लिक करना है और क्लोज कर देना है इसको। अब आप क्या करते हैं कि यहाँ पे इंसर्ट के ऊपर क्लिक करते हैं और, आ, उसके बाद आपने क्या करना है कि यहाँ पे इंसर्ट के ऊपर क्लिक करना है, पिक्चर्स के ऊपर जाना है, दिस डिवाइस पे हम जाते हैं और यहाँ पे लेट सपोज ये एक पिक्चर है, मैं ऐड करना चाहता हूँ, इसको मैंने इंसर्ट किया, ये पिक्चर यहाँ पे इंसर्ट हो चुकी है। उसके साथ साथ यहाँ पे जो मेरे पास मेन टाइटल है इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ और इसका कलर हम रेड कर देते हैं और आखिर में हम यहाँ पे एक कॉपीराइट्स ऐड करते हैं 2020 के और उसके बाद व्यू में जाके आप इस मैक्रो को स्टॉप कर देंगे। अब आपका मैक्रो क्रिएट हो चुका है और ये मैक्रो डॉक्यूमेंट फॉर्मेटिंग के हवाले से है और ये आपने इस डॉक्यूमेंट में अप्लाई कर दिया। अब यही तमाम सेटिंग्स आप डॉक्यूमेंट टू में भी करना चाहते हैं। इसको मैं सेव कर लेता हूँ और इसको मैं क्लोज कर देता हूँ। अब मैं डॉक्यूमेंट टू ओपन करता हूँ। अब डॉक्यूमेंट टू के अंदर भी मैंने यही सेटिंग्स करनी है कि मैंने एक पिक्चर ऐड करनी है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स का जो आ, आपको नज़र आ रहा है इसका कलर चेंज करना है और आखिर मैंने कॉपीराइट्स ऐड करने हैं। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, अपना मैक्रो रन करूँगा और उसके लिए जो मैंने शॉर्टकट की रखी थी अगर आपको याद हो, कंट्रोल शिफ्ट और जी, उसको प्रेस करूँगा तो फौरी तौर पे वो मैक्रो रन होगा और वो तमाम डॉक्यूमेंट फॉर्मेटिंग इस डॉक्यूमेंट में भी अप्लाई हो जाएगी। तो देखिए जैसे ही मैंने कंट्रोल शिफ्ट जी प्रेस किया तो वही फॉर्मेटिंग जो हमने इससे पहले प्रीवियस डॉक्यूमेंट में अप्लाई की थी वो यहाँ पे अप्लाई हो चुकी है। और उसके बाद मैं इसको सेव कर लेता हूँ और इस तरह आप डॉक्यूमेंट थ्री ओपन करते हैं और डॉक्यूमेंट थ्री में भी हम क्या करते हैं कि यहाँ पे वही जो हमारा मैक्रो था उसके ऊपर मैं उसको रन करता हूँ तो वो यहाँ पे भी रन हो जाएगा। तो मैं प्रेस करता हूँ कंट्रोल शिफ्ट जी, तो देखिए यहाँ पे वो पिक्चर भी ऐड हुई है और यहाँ पे कॉपीराइट्स भी शो हो रहे हैं। लेकिन आपने एक चीज़ नोट की है कि कॉपीराइट्स जो थे वहाँ पे वो एंड पे शो हो रहे थे और यहाँ पे स्टार्ट में शो हो रहे हैं और इंटरनेट ऑफ थिंग्स जो है वो यहाँ पे बोल्ड हुआ हुआ है लेकिन रेड कलर का नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ पे जो मैक्रो है वो एक एक लाइन के मुताबिक काम करता है। अब यहाँ पे जो हमारा टेक्स्ट आ रहा है वो थोड़ा नीचे करके आ रहा है, इस वजह से वो जो हमने जहाँ पे मैक्रो बनाया था वहाँ पे टेक्स्ट थोड़ा ऊपर करके था, तो वो उस टेक्स्ट की पोजीशन के हिसाब से उसने मैक्रो को रिकॉर्ड किया है और कलर को चेंज किया है। तो इस वजह से यहाँ पे हमें आ, कलर का जो टेक्स्ट चेंज हुआ, टेक्स्ट का कलर चेंज हुआ वो हमें शो नहीं हो रहा, लेकिन अलबत्ता पिक्चर जो ऐड होनी थी वो यहाँ पे हो चुकी है और कॉपीराइट्स को भी उसने रिकॉर्ड किया हुआ था, इस वजह से उसने कॉपीराइट्स को भी पिक्चर के साथ ही यहाँ पे ऐड किया है। तो इसको आप खुद से सेट कर सकते हैं, यहाँ से मैं इसको खुद से सेट कर देता हूँ। तो बाकी फॉर्मेटिंग इसकी बिल्कुल ठीक है। तो अब आप देख रहे हैं कि डॉक्यूमेंट थ्री के अंदर भी वो फॉर्मेटिंग आसानी के साथ अप्लाई हो गई।
व्यू पे जाके आप Macros को व्यू कर सकते हैं। जो भी Macros आपने बनाए थे नंबर फॉर्मेटिंग के, डॉक्यूमेंट फॉर्मेटिंग के, वो आप देख सकते हैं। और एडिट के ऊपर क्लिक करने से आपके सामने Microsoft Visual Basic for Application, जिसको VBA कहा जाता है, ये माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिसके अंदर हम कोडिंग करते हैं और उसके ज़रिए हम Macros बना सकते हैं और Macros को एडिट भी किया जा सकता है। लेकिन इसके लिए आपको प्रोग्रामिंग का जो है वो कोर्स आना चाहिए, प्रोग्रामिंग की डिटेल्स पता होनी चाहिए। तो ये सिर्फ मैं आपको एक आइडिया दे रहा हूँ। बहरहाल एक आम यूज़र खुद से Macros बना सकता है इस तरीके से और रिपीटेटिव टास्क जो उसने करने होते हैं वो आसानी के साथ कर सकता है। तो आज की इस वीडियो में हमने सीखा कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में Macros को कैसे इनेबल किया जाता है और उनकी मदद से हम अपना काम कितनी आसानी के साथ कर सकते हैं।